दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं जो टॉपिक लेकर आया हूं इसके अंदर मैं दो टॉपिक आपको कराऊंगा, वाक्य के भेद। अब वाक्य के भेद एक अर्थ के अनुसार कराऊंगा और एक वाक्य के भेद आपको रचना के अनुसार कराऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं रचना के अनुसार वाला आपको करा देता हूं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वाला आपको इजीली आप समझ सकते हो और इसमें कुछ करना नहीं है, डायरेक्टली आप आंसर लिख दोगे और आपको पूरे के पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो दोस्तों रचना के अनुसार वाक्य के तीन प्रकार होते हैं, एक पहला सरल वाक्य, दूसरा संयुक्त वाक्य और तीसरा मिश्र वाक्य। तो आपको सबसे ईजी जो समझने में सबसे ईजी है वो है आपको सबसे पहले मिश्र वाक्य समझना है। मिश्र वाक्य आप कैसे समझोगे, जैसे उसके अंदर एक वाक्य दूसरे वाक्य के ऊपर डिपेंड होगा, जैसे जो बोएगा वही पाएगा, इस तरह के जो वाक्य होंगे, जैसी करनी वैसी भरनी, इस तरह का जो वाक्य होगा वो किसके अंदर आएगा, मिश्र वाक्य। Then संयुक्त वाक्य में उन्होंने यहाँ पे एग्जाम्पल दिया कि वह सुबह गया और शाम को लौट आया, तो यहाँ पे बस और समुच्चय बोधक का यूज करके इस स्टेटमेंट को इन्होंने क्या कर दिया, लिख दिया। अगर ये जो दोनों स्टेटमेंट ये दोनों ना हो वो क्या होंगे हमारे सरल वाक्य। यहाँ पे मैं कुछ और आपको हिंट दे देता हूं, आप बस इतनी चीजों को याद कर लो। मिश्र वाक्य में आप कहीं पे अगर की दिखाई दिया आपको ये वाला, आपको कहीं पे जितना उतना दिखाई दिया, जैसे वैसे दिखाई दिया, जब तब दिखाई दिया, जहां वहां दिखाई दिया, ये सब अगर वर्ड्स दिखाई दिया तो समझ जाना वो मिश्र वाक्य है। एंड then इसके बाद संयुक्त वाक्य में आपको मैंने और जैसा एग्जांपल दिया, और, तथा, अथवा, इसलिए, किंतु, परंतु, लेकिन, ये सब जो वर्ड्स आएंगे दोस्तों वो क्या रहेगा, संयुक्त वाक्य का। और अगर ये दोनों जो नहीं है, एक सिंपल सा एक सरल वाक्य की तरह कोई स्टेटमेंट आया तो वो हमारा सरल वाक्य। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखें तो पहला राम अच्छा लड़का है। अब बताओ ये दो नीचे के तो दोनों नहीं है तो मतलब ये सरल वाक्य है। संतरी को जैसा कहा गया था उसने वैसा ही किया। अब देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पे जैसा और यहाँ पे क्या है दोस्तों वैसा, तो ये एक दूसरे से कनेक्ट है, तो आप डायरेक्ट इसका आंसर दे सकते हो सर इसका आंसर आएगा मिश्र वाक्य। Then यहाँ पे अगर देखोगे बादल गरज रहे हैं और बिजली चमक रही है, तो यहाँ पे और आया तो आप समझ सकते हो कि ये कौन सा है, संयुक्त वाक्य। इसलिए अगर आपने मेरे इसके पहले वाला टेबल को अगर अच्छे से याद कर लिया तो आप अपने आप स्टेटमेंट को क्या कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो ये वाला पार्ट तो इजी है, ये तो मैंने आपको बता दिया। अब आपको क्या करना है, वाक्य के भेद। वाक्य के भेद जो है अर्थ के अनुसार क्या होंगे। अब वाक्य के भेद मैंने रचना के अनुसार आपको करा दिया, अब अर्थ के अनुसार आपको क्या करना है, ये आपके टाइप्स आपको पता होना चाहिए। जैसे आज्ञावाचक वाक्य आपने ऑलरेडी मराठी के अंदर किया था, आज्ञा थी, तो आज्ञावाचक वाक्य मतलब जहां पे हम किसी को कुछ आज्ञा देते हैं, जैसे कि कृपया बैठ जाइए, शांत रहो, कृपया शांति बनाए रखे। विस्मय आदि वाचक वाक्य मतलब जहां पे हम अनुभूति व्यक्त करते हैं, जैसे कि यहाँ पे है ओह कितनी ठंडी ठंडी रात है। जैसे इच्छावाचक वाक्य मतलब जहां पे हम अपनी इच्छाओं को क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं। जैसे यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है कि नौ नौ वर्ष मंगलम हो। Then यहाँ पे संकेतवाचक वाक्य बहुत अच्छा है, जिन वाक्य में एक बात या काम करने का होना दूसरी बात या दूसरे आ, काम पर निर्भर करता है। जैसे परिश्रम किया है तो सफलता अवश्य मिलेगी। अब सफल सफलता मिलना किसके ऊपर डिपेंड है, परिश्रम किया हो तो। तो ये क्या है कि यहाँ पे संकेत बता रहा है कि अगर तुमने परिश्रम किया तो सफलता अवश्य मिलेगी, तो ये संकेतवाचक वाक्य है। संदेह, जहां पे संदेह मतलब कहीं पे कुछ संदेह शक हो रहा है तो ऐसे, जैसे यहाँ पे क्या वह यहाँ आ गया, ऐसा कुछ संदेह है क्या, वह यहाँ आ गया, इस टाइप के स्टेटमेंट किसमें आ जाएंगे, संदेहवाचक वाक्य में। देन विधानवाचक एक सिंपल सा स्टेटमेंट है जिससे हमें जानकारी प्राप्त होती है। निषेधवाचक मतलब जहां पे न होने का भाव प्रकट हो, और प्रश्नवाचक मतलब तो आपको पता ही है जहां क्वेश्चन मार्क हो। अब इस तरह के कुछ एग्जाम्पल्स है जो आपके बोर्ड एग्जाम में कैसे आएंगे वो हम यहाँ पे देखते हैं। तुम्हें अपना ख्याल रखना चाहिए, आज्ञावाचक वाक्य में कन्वर्ट करना है इसको, इसको परिवर्तन करना है। यहाँ पे कोई आपको टाइप्स बताना नहीं है, यहाँ पे परिवर्तन करना है। तो आप डायरेक्ट तुम्हें अपना ख्याल रखना चाहिए, तो तुम अपना ख्याल रखो। हम अगर किसी को बोलेंगे तो हम क्या बोलेंगे, तुम अपना ख्याल रखो। तो सिंपल सा हमने कन्वर्ट कर दिया। अब दूसरा प्रश्नवाचक में करना है, मास्टर जी पुस्तकें लाने के लिए पैसे दिए, मास्टर जी ने पुस्तकें लाने के लिए पैसे दिए। तो आगे अगर इसको प्रश्नवाचक करना है तो बस आगे आप क्या ले लो, ये बस क्या ले लो, क्या मास्टर जी ने पुस्तकें लाने के लिए पैसे दिए, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क डाल दो, हो गया आपका। देन इसके बाद पर्यटन का अपना ही आनंद है, विस्मय आदि बोधक वाक्य में इसको कन्वर्ट करना है, बस आगे वाह ले लो, अपने आप कन्वर्ट हो जाएगा। देखो वाह और एक्सक्लेमेटरी मार्क का साइन, विस्मय आदि बोधक का जो साइन है, पर्यटन का अपना ही आनंद है। इस तरह से आप इजीली ये वाले स्टेटमेंट में परिवर्तन का आता है, वो वाले स्टेटमेंट आइडेंटिफाई का आता है, तो आपको बहुत अच्छे से मैंने समझा दिया। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।